सारे दर्शकों ने मेरी राम राम, मैं प्रियंका कोहाड़ और मौजूद है पेगा गांव में, जो कि जींद जिले का गांव है। जैसा कि आपको पता है, लगातार सर्वे कर रहे हैं, सरपंचा के इंटरव्यू भी ले रहे हैं, उनकी जो विचारधारा है वो भी जान रहे हैं। तो फिलहाल है पेगा गांव में, हमारे साथ है सर, हमारे साथ मौजूद है और ये गुड़िया है, क्योंकि पेगा गांव में जो है अब की बार लेडीज़ की सरपंची है, तो इनसे बात भी करेंगे क्या इनकी विचारधारा है, किस प्रकार से गांव में काम करवाना पसंद करेंगे, गांव की क्या क्या समस्या है, कुछ नया भी सोच रखा है क्या गांव के लिए, तो ये सारी बातें करेंगे। नमस्कार सर।
नमस्कार मैम।
सर आपका नाम?
राजेश पेगा।
राजेश पेगा। तो सर अब की बार जैसे गांव में सरपंची बताई जा रही लेडीज में है, तो ये भतीजी अपनी?
हाँ भतीजी।
तो ये है अन्नू, जो कि सरपंची पद की उम्मीदवार है। नमस्कार।
नमस्कार मैम।
तो अन्नू एक बार ये बताओ कि आपने स्टडी कहाँ तक की है?
मैम वो ग्रेजुएट तो कंप्लीट कर लिया है।
ओके।
यस मैम, और एमए भी अभी कंप्लीट हुई है मैम, और आगे बीएड के लिए परस्यू कर रही हूँ मैम।
ओके ठीक है। तो सर आप बताइए कि आप गांव में किस प्रकार के, आप चाचा जी हो इनके, तो किस प्रकार की विचारधारा है, गांव में किस प्रकार काम करना चाहते हो?
मैं जब से गांव में होश आया है तभी से एज ए सोशल वर्क काम मैं कर रहा हूँ और हर गांव में नशा को लेके या एजुकेशन स्पोर्ट्स के लेके जागरूक करना तो मैं शुरू से ही करता रहता हूँ। ब्लड डोनेशन कैंप लगाना, एक ब्लड में ही ये है कि सोशल वर्क करना ही है, ये बॉडी एक सोशल वर्क के लिए ही बनी है, हाँ, इसीलिए हमने सोचा कि सोशल वर्क हम कर तो रहे ही हैं, तो क्यों न इस पद के माध्यम से हम सरकार से अपनी जो समस्याएं हैं गांव की उनको दूर करवा सके।
समाज सेवा करनी ही है।
जैसे आम आदमी की सुनवाई होती नहीं, कोई भी जाता है ब्लॉक में, तो उद्देश्य यही है हमारा।
बिल्कुल
और कोई सरपंच का या कोई पावर का या चौधर की ऐसी कुछ लड़ाई हमारी नहीं है, सिर्फ ये है कि हम गांव के लिए कुछ कर सके। अभी हमने एक लोगो किया है, टी शर्ट के पीछे था हमारा गांव न्यारा गांव, तो पूछा भी किसी ने किसका मतलब क्या है, मतलब यही कि हम अपने गांव को सबसे न्यारा बनाना चाहते हैं।
बनाना चाहते हैं। बिल्कुल सर, आपने बिल्कुल ठीक कहा, मैंने कई जगह देखा भी है जो आपने बताया ना, हमारा गांव न्यारा गांव, ये मैंने देखा खुद।
तो इसी को लेकर एक मुहिम चलाई है, सभी जो जागरूक साथी हैं वो साथ हैं, तो और हमारे मुद्दे हैं वो सबसे अलग है। सरकारें हैं घोषणा पत्र देती है, आपने गांव में भी देखा होगा, हमने एफिडेविट दिया है।
अच्छा,
घोषणा पत्र से बचा जा सकता है लेकिन एफिडेविट से नहीं।
बचा नहीं जा सकता, बिल्कुल।
सोच के हर एक मैटर उसमें ये लिखा है कि क्या हम ये पंचायत के द्वारा किया जा सकता है। जैसे गांव में सीसीटीवी कैमरे लगवाना, और मेन हमारा एजुकेशन, स्पोर्ट्स और हेल्थ की जो सिस्टम, इसको डेवलप करना। हेल्थ को लेके तो इतना बुरा हाल है गांव में। ठीक है, हम as a social worker, as a health worker थोड़ी सी गांव में हेल्प कर रहे हैं हॉस्पिटल के माध्यम से, कैंप लगवाते रहते हैं, बड़े डॉक्टर को बुलाते रहते हैं, लेकिन हेल्थ के नाम से कुछ गांव में सुविधा है ही नहीं। अब 25 किलोमीटर दूर शहर है, रात को किसी को पेट में दर्द हो तो कितनी दूर जाना पड़ता है। तो शुरू से ये सेवाएं गांव में दे रहे हैं। और आप जो भी मतलब पूछना चाहो इसके प्रति, उद्देश्य हमारा क्लियर है।
तो सर अन्नू जैसे भावी उम्मीदवार है तो थोड़ा अन्नू के बारे में बताएं।
ये स्टडी तो इसने बताई दी, एमए ग्रेजुएट है, और आपने ये भी पता कि यहाँ लेडीज़ की आई है। मैं डायरेक्ट चुनाव नहीं लड़ सकता, लेकिन as a social worker indirect sports करता रहूँगा इसी के माध्यम से।
वैसे भी देखिए हमारी जो बेटियां हैं किसी भी काम में पीछे नहीं है, लड़कों से भी आगे है। तो अन्नू से ही थोड़ा पूछ लेते हैं। तो अन्नू क्या कहना चाहोगी, भावी उम्मीदवार हो आप सरपंची की, ये कि जो महिलाओं को लेकर या लड़कियों को लेकर कुछ अलग से, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है लड़कियों को और महिलाओं को।
बिल्कुल सही कहा मैम आपने, ये बहुत समस्याएं हैं महिलाओं को। हमारा एक पुरुष प्रधान देश रहा है, एक दबा के ही रखा गया है।
बिल्कुल सर।
तो हम जैसे कैसे मतलब ऊपर लेके आए इनको, तो उसके लिए एक जागरूकता के लिए हमने अभियान ये रखा है। जैसे लड़कियों से हम बात करते हैं और देख भी रहे हैं कि कितनी मतलब व्यवस्था ख़राब चल रही है, पीछे घटना आपने पता ही होगा ये।
बिल्कुल सर।
तो हम पहले एजुकेशन सिस्टम और खुल के एक बोलने का लड़कियों का जो सिस्टम है उसके लिए हम लाइब्रेरी एक स्पेशल लड़कियों के लिए रखेंगे, ताकि उनको वहाँ ट्रेनिंग दी जाए दी जाए बोलने की भी। और जैसे कई बार हम किताबी ज्ञान लेके डिग्रियाँ इकट्ठी कर लेते हैं, लेकिन हम संसारिक ज्ञान व एक खुल के हम बोल नहीं पाते, हम अपने विचार रख नहीं पाते।
लेकिन संसारिक ज्ञान होना जरूरी है।
तो इस तरह अगर कोई डिग्री इकट्ठी करके रखता रहेगा, आगे अपनी विचारधारा न बताएगा, तो कैसे समाज जागरूक होगा।
बिल्कुल सर।
तो समस्याएं बहुत हैं, लेकिन पंचायत ठीक है, छोटे स्तर पर गली बना दी, छोटे मोटे काम कर दिए, ये हो सकते हैं, लेकिन हम सत्ता में बैठे लोगों की सहायता लेके हमारी गांव की समस्या उनके सामने रखेंगे, उनसे समाधान करवाएंगे कि हमारे गांव में लड़कियां पढ़ने जाती हैं, बस की सुविधा नहीं है। अब एक पंचायत तो बस लगा नहीं सकती, लेकिन हम सरकार से सत्ता में बैठे लोगों से ये मांग करेंगे।
बिल्कुल सर।
जैसे हॉस्पिटल की समस्या पूरी है गांव में, तो वो भी हम ठीक है पंचायत अपने लेवल पे ज़्यादातर बिल्डिंग बना सकती है, लेकिन स्टाफ तो सरकार देगी।
बिल्कुल सर।
तो यही हम छोटी छोटी समस्याएँ जो पंचायत कर सकती है वो यहाँ करेंगे, और नहीं तो सरकार में बैठे लोग जो उनसे सरकार से हम अपील करेंगे कि हमारे गांव के लिए कुछ करें।
क्योंकि जो छोटी छोटी समस्याएं होती है, शायद राजेश पेगा सर ने बिल्कुल ठीक बताया कि जो होती है गलियां बनवाना या पानी की सुविधा करनी, इन पे तो शायद सभी सरपंचों का ध्यान केंद्रित हो जाता है, लेकिन जो मेन समस्या होती है, छोटी छोटी समस्याएं महिलाओं को लेकर, लड़कियों को लेकर, तो वो बड़ी ज़रूरी है। और जैसे सर ने बताया कि सीसीटीवी कैमरे बहुत ज़रूरी है, कहीं ना कहीं सीसीटीवी कैमरों से क्राइम होने से बच जाता है, और पेगा में ऐसा हुआ भी है सर।
हाँ बिल्कुल सही, पहले एक घटना थी, वैसे पर्सनली सीसीटीवी कैमरे लगे थे तो वो उसमें आ गई, तो वो बड़ा हादसा होने से बच गया।
बच गया।
तो उसी दौरान ही हमने ध्यान में आया कि सीसीटीवी कैमरे हर मुख्य जगह पर लगाने चाहिए, कोई ज़्यादा बजट नहीं है, पंचायत अपने स्तर पर ही कर भी सकती है।
कर सकती है बिल्कुल सर।
और दूसरा स्पोर्ट्स को लेके आज हमारा ग्रामीण बच्चा एजुकेशन और स्पोर्ट्स दोनों चीज़ों में अच्छा कर रहा है। तो जो शहर से दूर गांव हैं उनमें इतनी सुविधाएं नहीं है, तो स्पोर्ट्स के लेके हमने बच्चों से कहा है ताकि वो कुछ अच्छा कर सके, तो उनके लिए एक स्कीम हमने निकाली है। अगर अपनी तरफ से हम एज ए सोशल वर्कर, हमारी पूरी टीम है, पूरा संगठन है, मैं उनकी उससे बोल रहा हूँ कि कोई भी बच्चा अगर नेशनल में गोल्ड मेडल लेके आता है तो हम अपने पास से उसको पचास हज़ार रुपये देंगे और अच्छा सम्मान उसको करेंगे। इस तरह की बहुत सी स्कीमें हमें निकाली है। अगर पूरा हम अपना उद्देश्य बताएंगे पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा। बहुत सी कमियां मतलब गांव में है जो सरकार ध्यान नहीं दे रही, लेकिन हमें ध्यान दिलवाना सरकार के कि हमारे पास ये कमी है।
और देखो, जब कोई भी बच्चा मेडल लेके आता है या खेल में हो गया, एजुकेशन में होता है और उसको सम्मानित किया जाता है गांव की तरफ से, तो कहीं ना कहीं दूसरे बच्चों को भी ये लगता है कि हमें भी कर लेना चाहिए। तो बच्चों को एक दूसरे मतलब भावना ऐसी आती है कि आगे बढ़ने की भावना बच्चों में आ जाती है। तो सर ये बताइए कि गांव के लोगों से क्या कहना चाहोगे?
बस मैं गांव से लोगों से यही अपील करना चाहता हूँ, आप के सामने सब सरपंच के जो दावेदार हैं वोट मांगने के लिए आएंगे, आप इस बात से ऊपर उठ के परिवारवाद, जातिवाद, सिर्फ इससे उठ के अपने गांव का भविष्य कौन अच्छा कर सकता है उसको वोट दें।
बिल्कुल सर।
आप जैसे आप मैम सवाल पूछ रही हैं, आप भी आपके सामने जो भी सरपंच उम्मीदवार आएंगे आप उनसे सवाल पूछें कि आपका उद्देश्य क्या है। लेकिन देख रहे हैं कि बहुत से सरपंच ऐसे आ रहे हैं जिसका कुछ उद्देश्य ही नहीं है। आप जाओगे गांव-गांव में, बड़ा अच्छा एक मुहिम आपने चलाई है और उससे पता भी चलेगा कि सरपंचों का वाकई में कुछ उद्देश्य है या सिर्फ वो चौधर की लड़ाई लड़ रहे हैं।
बिल्कुल।
और हमारा उद्देश्य बिल्कुल क्लियर है। हाँ, थोड़ी सी जागरूकता गांव के अंदर इतनी नहीं है, लेकिन हमने कहा भी है।
हम तो पूरे गांव के जो सरपंच पद के उम्मीदवार एक स्टेज पे आए तो वहाँ भी डिबेट करने के लिए तैयार हैं। हमें काम चाहिए, कोई करवा दे।
तो ये देखिए मतलब एक बहुत अच्छी बात कही है। वैसे तो मेरा वोट और मेरा अधिकार, लेकिन एक चीज़ किसी जाति से या किसी धर्म से या फिर मोहल्ला वाइज इन सभी चीज़ों से उठकर वोट कीजिए जो हमारे गांव होते हैं उसके लिए कुछ स्पेशल कर सके, हमारे गांव को न्यारा बना सके। जैसे सर ने बताया न्यारा गांव तो अलग हो सके, हम अलग से हटके अपना गांव बना सके। तो राजेश पेगा जी के विचार आपको कैसे लगे तो आप भी अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि सर के विचार कैसे लगे और आप भी कैसा सरपंच देखना चाहते हैं अपने गांव में। तस्वीरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलेंगे। जय हिंद।